इस video में हम जानेंगे कि कैसे एक सीड जर्मिनेट होने के बाद में सीडलिंग में तब्दील हो जाता है, क्या-क्या चेंजेस होते हैं उसके अंदर ड्यूरिंग Seed Germination. हमें ये तो मालूम ही है कि जब एक वायबल सीड को, जिसके अंदर की डॉर्मेंसी खत्म हो चुकी है, उसे जब फेवरेबल एनवायरमेंटल कंडीशंस मिलेगी तो ही वो जर्मिनेट करेगा। तो अगर वो जर्मिनेशन शुरू हो रही है तो उसके अंदर पहली स्टेप है जो है इम्बिबिशन। इम्बिबिशन का मतलब है absorption of water by the dry seed, यानी कि अब पानी जो है वो सीड के अंदर जाएगा। तो कहाँ से जाएगा? थ्रू the micropyle, या फिर हो सकता है through the ruptured seed coat. आपको अगर डॉर्मेंसी ब्रेक करना है तो आप जो सीड कोट है वो कभी-कभी रप्चर करते हो, जिसकी वजह से जर्मिनेशन परसेंटेज बढ़ता है, तो हो सकता है वहाँ से भी पानी अंदर चला गया हो। तो जब पानी अंदर चले जाता है तो उस दौरान जो सीड कोट है जो कि हार्ड होती है वो भी पानी को एब्जॉर्ब करती है, और पानी एब्जॉर्ब करने के बाद में वो सॉफ्ट हो जाती है, राइट। पानी अंदर जाने के बाद में जो अंदर स्टोर्ड रिजर्व फूड मटेरियल था जो कि कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में है और कॉम्प्लेक्स है, वो रिहाइड्रेट हो जाता है, और इनर सीड कॉन्स्टिट्यूएंट्स जो है वो भी रिहाइड्रेट हो जाते हैं। तो ये दोनों भी रिहाइड्रेट होने के बाद में इनकी साइज़ बढ़ जाती है, और क्योंकि इनकी साइज़ बढ़ रही है तो उस सीड की भी साइज़ बढ़ेगी और आपको लगेगा कि सीड फूक गया है, स्वेल कर गया है। तो इम्बिबिशन के बाद में जो चेंज है सीड के अंदर आपको दिखेगा कि सीड फूक चुका है। अब पानी अंदर जाने के बाद में जो एंजाइम्स है जो कि हाइड्रोलिटिक है और वो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के अंदर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, तो वो भी एक्टिवेट हो जाते हैं, और साथ में ही जो सीड का रेस्पिरेशन रेट है वो भी बढ़ना शुरू हो जाता है। हो सकता है कि जब आप सीड को स्टोर करके रखते हो तब वो एनारोबिकली रेस्पायर करे, पर during seed germination the seed respires aerobically. तो अब इनके हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स भी एक्टिवेट हो गए और इनकी जो रेस्पिरेशन रेट है सीड का वो भी बढ़ गया। जो जिब्रेलिक एसिड्स है ना वो एंजाइम्स के सिंथेसिस में मदद करते हैं, तो इसीलिए हम कहते हैं कि gibberellic acid helps in seed germination. अब ये एक्टिवेटेड एंजाइम्स इस स्टोर्ड फूड मटेरियल को ब्रेक डाउन करके सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, और ये सिंपल फूड मटेरियल जो है that is mobilized towards the growing embryo, और जो एनर्जी रिलीज होती है during respiration that is also mobilized towards the growing embryo. तो आप, आप देख सकते हो कि इस एम्ब्रियो की जो साइज है वो भी बढ़ना शुरू हो जाएगी, उसके प्लूमुल, रेडिकल, हाइपोकोटिल, एपिकोटिल ये भी बढ़ना शुरू करेंगे।
तो इसके वजह से क्या होगा कि जो सीड कोट है, जो कि पानी एब्जॉर्ब करके सॉफ्ट हो चुकी है, उसके ऊपर प्रेशर एग्जर्ट होना शुरू हो जाएगा। पहले तो रिहाइड्रेशन की वजह से प्रेशर, और अब इस ग्रोइंग एम्ब्रियो की वजह से उस सीड कोट के ऊपर प्रेशर आएगा और वो सीड कोट रप्चर हो जाएगी। तो अब रप्चर होने की वजह से इस ग्रोइंग एम्ब्रियो को जगह मिल गई बाहर निकलने के लिए। ज़्यादातर जो रेडिकल है वो पहले बाहर निकलती है, जो कि आगे चल के रूट सिस्टम बनाती है, और फिर प्लूमुल्स बाहर निकलते हैं जो कि आगे चल के शूट सिस्टम बनाते हैं। शुरुआत में जब तक वेजिटेटिव पार्ट्स पूरी तरह से डेवलप नहीं होते तब तक ये जो एम्ब्रियो है वो रिजर्व फूड मटेरियल पर ही डिपेंडेंट होता है एनर्जी के लिए। लेकिन जब वेजिटेटिव पार्ट्स पूरी तरह से डेवलप हो जाते हैं तो वो सेल्फ डिपेंडेंट हो जाता है। अब सीडलिंग एमर्ज होने के बाद में वो जो रूट्स है सबसे पहले सॉइल में एस्टैब्लिश करती है खुद को, और फिर जब वेजिटेटिव पार्ट्स डेवलप होते हैं, मतलब शूट सिस्टम डेवलप हो जाती है और वो फोटोसिंथेसिस करना शुरू हो जाती है, तो वो सीडलिंग पूरी तरह से एस्टैब्लिश हो जाता है और सीडलिंग एस्टैब्लिशमेंट के बाद में ही Seed Germination की प्रोसेस खत्म होती है। तो ये सारे चेंजेस होते हैं ड्यूरिंग Seed Germination. अब अगले वीडियो में हम देखेंगे कि जर्मिनेशन के टाइप्स क्या-क्या है।